नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम हमारे पास जो बारह ज़ीरो बारह transformer है, इस transformer से 12 volt और 24 volt सप्लाई कैसे बनाया जाता है इसके बारे में हम बताएंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो आइए देर न करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो हाँ, transformer के आपके दो सेक्शन होते हैं, एक होता है प्राइमरी और एक होता है सेकेंडरी। अगर आपका ये जीरो बारह जीरो बारह transformer है तो इसे पहचानना एकदम आसान है। जिधर दो वायर होगा वो प्राइमरी होगा और जिधर सेकेंडरी होगा ये तीन तार होगा। तो यहाँ मेरा जो रेड वायर है ये प्राइमरी है। तो सबसे पहले मैं इस पर एक वायर प्लग लगा हुआ जोड़ देता हूँ। तो भाई यहाँ पे मैंने इस वायर को टेप से कवर कर दिया है। अब हमें यहाँ काम करना है, आपको उसके लिए चाहिए चार डायोड। ये अगर आप तीन एम्पियर तक का सप्लाई है तो आप चौवन जीरो आठ डायोड ले सकते हैं। तो मेरे पास भी चौवन जीरो आठ डायोड है। अब इसको हमें ब्रिज बनाना पड़ेगा। अगर आपको ब्रिज बनाना आता है तो वीडियो स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपको ब्रिज नहीं बनाना आता तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो जैसे यहाँ आप देखेंगे इसमें एक होता है एक और सिल्वर पट्टी और एक और होता है पूरा ब्लैक। तो जो हमारा ब्लैक होता है एनोड होता है और जो सिल्वर पट्टी होता है ये कैथोड होता है। आपको क्या करना है, दो डायोड लेना है और दोनों डायोड का सिल्वर पट्टी एक साइड में करके और इसे आपको इसमें मोड़ देना है। कुछ इस तरह से आपको मोड़ देना है। तो हम भी इसे मोड़ देते हैं। यहाँ इन दोनों को, इस दोनों डायोड को सिल्वर पट्टी दोनों एक साइड करके यहाँ इस तरह से मोड़ देना है। अब जो दो डायोड आपके और हैं इन्हें क्या करना है, आपका जिधर का ब्लैक साइड यानी एनोड, दोनों एनोड को एक साथ करके और एक साथ करके इन्हें अच्छी तरह से फिर यहाँ लपेट देना है। चूँकि इसका जो ये लेग है थोड़ा मोटा है इसलिए हमें प्लास से इसे मोड़ना पड़ेगा। तो प्लास से हम इसे इस तरह से मोड़ देते हैं। अब मोड़ देने के बाद आपका दो पार्ट हो गए, एक आपका सिल्वर पट्टी वाला, देखिए इस तरह से आपका एक सिल्वर पट्टी वाला एक साइड है और दूसरे वाले में ब्लैक वाला पट्टी एक साइड है। अब आप क्या करना है, यहाँ देखिए, अब आप चाहे ऐसे लगाइए चाहे ऐसे लगाइए, आप किसी भी ओर से लगा सकते हैं, ये उल्टा नहीं होगा। तो किसी भी एक साइड से आप लगा के अब जो ये दोनों लेग हैं ये इन दोनों को आपस में इस तरह से लपेट देना है। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ जो हमारा ब्रिज ये बन के तैयार हो चुका है। अभी यहाँ दोनों सिल्वर पट्टी एक साइड इधर है और ये ब्लैक वाला पट्टी इधर है। तो अभी हमें क्या करना है, इस पे लगाना होगा कैपेसिटर, क्योंकि जो डायोड होता है ये डायोड हमारा एसी से डीसी तो कर देता है लेकिन शुद्ध रूप से डीसी नहीं हो पाता है। तो उसको फिल्टर करने के लिए, शुद्ध रूप से डीसी करने के लिए हमें कैपेसिटर की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ इसमें दो कैपेसिटर यूज करना पड़ेगा। इन कैपेसिटर को कैसे लगाना है, देखिए एक का प्लस और एक का माइनस, एक का प्लस, जो इसका आप देखेंगे माइनस पट्टी सिंबल लगा हुआ है, ये माइनस होता है और जिधर कोई सिंबल नहीं है ये ये प्लस होता है। यानी इस तरह से आप देख सकते हैं जो बड़ा लेग है वो प्लस होता है और जो छोटा वाला है वो माइनस है। तो एक का प्लस और दूसरे का माइनस हमको इस तरह से यहाँ कैपेसिटर को लपेट देना है। देखिए एक का प्लस और दूसरे का माइनस, कुछ इस तरह से इसे लपेट देना है। अब ये दोनों लपेट देने के बाद हम इसे यहाँ दबा देते हैं इस तरह से, ठीक है। देखिए यहाँ पे हम इस तरह से दबा दे, साइड कर देते हैं। अब क्या करना है, आपका एक माइनस लेग बचा, एक प्लस लेग बचा। तो आपका जो डायोड में जो ये सिल्वर पट्टी वाला होता है ये प्लस हो जाता है और जिधर ब्लैक पट्टी होता है, पूरा ब्लैक होता है, ये माइनस हो जाता है। तो हमको इस तरह से कर लेते हैं, इधर माइनस हो गया, इधर प्लस हो गया। अब जो आप डायोड लगा, सॉरी कैपेसिटर लगाएंगे, यहाँ क्या करना है, जो माइनस है यहाँ कैपेसिटर का माइनस यहाँ माइनस पे लगा देना है और ये प्लस वाला इस पे लपेट देते हैं। तो यहाँ पे हम दोनों को अच्छी तरह से लपेट देते हैं। अब ये हमारा फुल ब्रिज बन के कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब हमें इस पे कनेक्शन करना है। तो transformer में यहाँ तीन वायर हैं। देखिए एक होता है ये, सॉरी, यहाँ एक आपका बारह और बीच वाला आपका जीरो और ये बारह, ये बारह जो आपका दोनों ब्लैक है ये बारह है और बीच वाला जीरो है। तो कनेक्शन इसका करना है, आपका जो एक बारह साइड वाला वायर है, आप देख सकते हैं यहाँ जो दो लेग अब बचे हुए हैं, इन दोनों पे हमारा कैपेसिटर लगा हुआ है। बाकी जो दे, दो लेग ये बचे हुए हैं इनमें से किसी एक पे एक वायर को यहाँ जोड़ना है। तो आइए इसे हम आयरन की मदद से इसे यहाँ जोड़ देते हैं। तो यहाँ हमारा एक पॉइंट पे यहाँ एक लेग पे बारह वोल्ट वाला मैंने एक जोड़ दिया और जो दूसरा वायर है, ये दूसरा ब्लैक वाला वायर है, आप देख सकते हैं दूसरे साइड वाला, इसे हमें कहाँ जो हमारा बचा हुआ लेग है ये यहाँ पे जोड़ देना है। तो यहाँ पे भी मैं इसे जोड़ देता हूँ। अब हमारा जो जीरो वाला वायर बचा हुआ है, ये transformer से जो जीरो वाला वायर बचा है, इसे आपको जोड़ना है जो कैपेसिटर का जो दोनों लेग मैंने आपस में प्लस और माइनस को एक में जोड़ा था, लपेटा था, इस पे जोड़ना। आप देख सकते हैं यहाँ जो पीछे मैंने यहाँ मोड़ दिया था, इस पे हमें यहाँ इस तरह से जोड़ देना है। तो यहाँ पे हमारे जो तीनों वायर, आप एक बार ध्यान से कनेक्शन देख लीजिए, क्योंकि यहाँ देखिए जो एक बार transformer का जो बारह आ रहा है ये हमारे डायोड पे, और जो दूसरा बारह है ये भी हमारे इस डायोड के इस लेग पे, और जो जीरो वाला हमारा वायर है ये दोनों कैपेसिटर जो बीच में ये सीरीज में लगाए गए हैं उनके बीच में यहाँ जोड़ दिया है। अब हम इसे सप्लाई देंगे और आपको दिखाएंगे कि हमारा कैसे बारह वोल्ट और 24 volt करंट देता है। तो दोस्तों यहाँ इसका वोल्टेज चेक करने के लिए हमको मल्टीमीटर की ज़रूरत पड़ेगी। तो मल्टीमीटर को हम ऑन कर लेते हैं, मल्टीमीटर को 200 वोल्ट के रेंज में रख लेंगे और हम इसे सप्लाई दे दिए हैं। अब सप्लाई दे देने के बाद देखिए यहाँ पे आप किस कहीं टच भी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो 12 वोल्ट करंट होता है, होता तो यहाँ देखिए एसी ही, लेकिन आपको करंट यहाँ नहीं लगेगा। तो अब सप्लाई हम यहाँ देखिए आपको दिखाते हैं। यहाँ जो हमारा एक कैपेसिटर का माइनस इधर है और ये प्लस है, तो मल्टीमीटर को हम 200 वोल्ट डीसी के रेंज में रखे हुए हैं। तो अभी हम यहाँ देखिए ये हाँ यहाँ माइनस, यहाँ माइनस लगा रहे हैं और यहाँ ये 35 वोल्ट। चूँकि दोस्तों यहाँ पे कोई लोड नहीं है तो आपको पता है कि जब 12 वोल्ट का transformer हमारा बिना लोड के होता है तो वैसे भी जब फिल्टर किया जाता है तो सप्लाई थोड़ा सा बढ़ जाती है। तो यहाँ पे आप दो वायर जोड़ के और 24 वोल्ट सप्लाई ले सकते हैं। अब इससे आप 12 वोल्ट भी ले सकते हैं। तो 12 वोल्ट लेने के लिए आपको जो है ग्राउंड यहाँ पकड़ना पड़ेगा, जो बीच वाला ये है यहाँ ग्राउंड आपको रखना पड़ेगा। जैसा कि यहाँ आप ग्राउंड यहाँ रखेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ जो 17 वोल्ट, यानी ये जो 12 वोल्ट सप्लाई होती है जब डीसी किया जाता है तो सप्लाई थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ से आप 12 वोल्ट ले सकते हैं। आप इधर देखेंगे तो यहाँ देखिए यहाँ माइनस बारह वोल्ट आपको मिलेगा, माइनस सत्रह दिखा रहा है। तो इन दोनों वायर पे देखिए, अब आपको अगर 24 वोल्ट लेना है तो माइनस यहाँ और प्लस यहाँ, तो आप यहाँ से 24 वोल्ट ले सकते हैं। अगर आपको 12 वोल्ट ज़रूरत है तो माइनस यहाँ और प्लस यहाँ 12 वोल्ट सप्लाई ले सकते हैं। अगर आपको अठ पाँच वोल्ट की ज़रूरत है तो आपको यहाँ से और यहाँ पे एक अठहत्तर जीरो पाँच लगा देंगे, माइनस यहाँ और प्लस यहाँ अठहत्तर जीरो पाँच लगा देंगे तो आपको पाँच वोल्ट सप्लाई भी इससे मिल जाएगी। तो इस तरह से एक ही transformer से आप 12 वोल्ट, 5 वोल्ट, 24 वोल्ट सप्लाई ले सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।